हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और रेखा द indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लेके आए हैं झटपट से बनने वाली Rajasthani papad ki sabzi. बनाने में बहुत ही आसान है और papad ki sabzi सभी को बहुत पसंद आने वाली है। तो फ्रेंड्स, आइए आज हम papad ki sabzi बना लेते हैं। papad ki sabzi बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिए हैं दो papad. जो दाल के papad आते हैं वो वाले papad लिए हैं। सबसे पहले हम papad को सेक लेंगे। अगर आप papad को फ्राई करना चाहते हैं तो आप papad को फ्राई भी कर सकते हैं, पर हम papad को सेक करके ही सब्जी बनाएंगे। सबसे पहले हम गैस पे papad को सेक लेंगे। देखिए हमने papad कितने बढ़िया तरीके से सेक लिया है, बिल्कुल भी जला भी नहीं है। इसी तरह से हम दूसरा papad भी सेक के तैयार कर लेंगे। हमने दोनों papad को सेक लिया है। अब हम papad के पीस कर लेंगे। दोनों papad के हमने पीस कर लिए हैं। papad sabzi के लिए बिल्कुल रेडी है। अब आइए झटपट बनने वाली papad ki sabzi हम बना लेते हैं। कढ़ाई में हम डाल देंगे मस्टर्ड ऑयल। एक चम्मच मस्टर्ड ऑयल लिया है हमने, सब्जी बनाने वाला चम्मच है। ऑयल को गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो गया है। सबसे पहले हम डाल देंगे जीरा। हमने यहाँ पे ली है दो लाल मिर्च, एक मीडियम साइज का प्याज हमने बारीक कट करके रखा है, प्याज को भी हम ऑयल में डाल देंगे। हमने यहाँ पे चार पांच कली लहसुन की बारीक कट करके रखी हैं। लहसुन को भी हम ऑयल में डाल देंगे और अच्छी तरह से प्याज और लहसुन को फ्राई कर लेंगे। प्याज और लहसुन बहुत अच्छी तरह से भुन चुका है, कलर भी चेंज हो गया है, खुशबू भी आने लग गई है। हमने यहाँ पे एक लाल मिर्च कट करके रखी है। अगर आपके पास में लाल मिर्च नहीं हो तो आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। हमने यहाँ पे मीडियम साइज का एक टमाटर कट करके रखा है, बिल्कुल बारीक कट करके रखा है। टमाटर को भी हम कढ़ाई में डाल देंगे। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। प्याज टमाटर बहुत अच्छे से भुन चुके हैं। आइए मसाले डालना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच हम नमक डाल देंगे। फ्रेंड्स, papad ki sabzi में नमक कम ही डलता है क्योंकि papad में ऑलरेडी नमक होता है, इसलिए हमने सब्जी में नमक कम ही डाला है। साथ ही हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ती। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
papad ki sabzi के लिए मसाला बहुत अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हम डाल देंगे आधा कटोरी पानी। पानी डाल करके भी हमने बहुत अच्छी तरह सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। दो मिनट के लिए मसाले को हम इसी तरह से पकने देंगे। papad ki sabzi के लिए मसाला बहुत अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हम डाल देंगे दही, क्योंकि papad ki sabzi दही के बिना बिल्कुल अधूरी है। यहाँ हमने लिया है एक कटोरी दही, फेंट के रखा है। दही ज़्यादा खट्टा नहीं है, दो दिन पुराना ही दही है। दही को हम मसाले में मिक्स कर देंगे। दही डालने के बाद आप लगातार चलाते रहें, नहीं तो दही फट जाती है। गैस के फ्लेम को हाई कर लें ताकि फटाफट से ग्रेवी हमारी तैयार हो जाए। सब्जी में बहुत अच्छी तरह से उबाल आ गया है। हमने दही वाली कटोरी को धोकर के ही पानी ले लिया है। आधा कटोरी हम पानी और डाल देंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और लगभग दो मिनट के लिए बॉईल होने देंगे। देखिए, दही भी बहुत अच्छी तरह से पक चुका है। ग्रेवी एकदम रेडी हो चुकी है, पर अभी जो ग्रेवी है वो गाढ़ी है, इसलिए आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा दही और डाल दें या फिर इसमें पानी डाल दें। हमने यहाँ पे आधा कटोरी पानी और डाल दिया है। दो मिनट के लिए अच्छी तरह से बॉईल होने देंगे। papad ki sabzi के लिए ग्रेवी बिल्कुल रेडी है। हमने पानी डाला था, दो मिनट पका लिया है। दही, पानी सब चीज़ बहुत अच्छे से पक चुका है। अब हम तैयार किया हुआ papad sabzi में डाल देंगे। बस इसी तरह से एक दो मिनट के लिए papad को भी पका लेंगे। papad सिका हुआ है, इसलिए बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। हमने यहाँ पे papad तल के इसलिए नहीं डाला क्योंकि तला हुआ जो papad हम डालते हैं सब्जी के अंदर तो बहुत ऑयली ऑयली हो जाता है। देखिए फ्रेंड्स, papad ki sabzi रेडी हो चुकी है। देखिए एक मिनट के लिए हमने papad को भी पका लिया है, papad सॉफ्ट हो गया है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और गर्मा गर्म papad ki sabzi को सर्व कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने papad की गर्मा गर्म सब्जी को सर्व कर दिया है। थोड़ा सा ऊपर से हम हरा धनिया पत्ती डाल देंगे। देखिए फ्रेंड्स, गर्मा गर्म papad ki sabzi बिल्कुल रेडी है। हमने सर्व भी कर दी है। अब आप जब चाहें तब बनाएं, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। Thank you, thank you so much. Have a nice day.